हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा अगामी गुजरात बिधान सभा का चुनाव लड़ेगा पार्टी संरक्षक और पुर्वस्तियम जीतनरामानजी ने कहा कि जल्दी ही सीटों और गठ बंदन को लेकर फैसला हो जाएगा उन्होंने कहा कि गुजरात में भी उनकी पार्टी का संगठन है हाल में ही जब उन्होंने गुजरात का दोड़ा किया था तब पार्टी की नेताओं ने उनसे आगरह किया था कि हम लोगों को वहां चुनाव लड़ना चाहिए जितना मानजी ने कहा कि हाल में ही गुजरात गये थे काफी लोगों से मुलाकात हुई बड़ी संख्या में हमारी लोग वहाँ है सभी ने कहा कि हमें चुनाव लड़ना चाहिए उनको हमने कहा कि इसी महीने के अंत में हम गुजरात आएंगे फिर तै करेंगे कितनी सीट पर लरेंगे ये समझ लिजिए कि गुजरात में चुनाव लड़ने की पूरी संभावना है मानजी ने कहा कि बिहार में हम महागठ बंदन के साथ हैं पुरे देश में विपक्षी एक्ता को लेकर मुख्य मंतरी नितीश कुमार प्रयास कर रहे हैं जहां तक गुजरात में चुनाव लड़ने की बात है तो हम चाहेंगे कि महागठ बंदन के साथ एक जूट हो कर ही वहाँ चुनाव लड़े लेकिन अगर बात नहीं बनी तो अकेले ही मैदान में आएंगे पुर्वसीयम ने कहा के फिलहाल हिंदुस्तानी आवाम मोर्शा गुजरात में संगठन मजबूत करने में लगा हुआ है हम इसी महीने के अंत तक वहाँ का दोड़ा करेंगे हमारे साथ राष्ट्रे अध्यक संतो सुमन गुजरात जाएंगे उसके बाद सब कुछ असपर्ष्ट हो जाएगा लेकिन इतना तय है कि गुजरात विधान सभा चुनाव में हमारी पार्टी वहाँ पर चुनाव लड़ेगी और काफी लोगों से मुलाकात हमारी हुई है और काफी हमारे लोग हैं दो दिन में दो सौ आदमी हम से मिले थे ने कहा है कि जाँ आप चुनाव लड़े हमने उनको कहा है कि हम इसी महिना के अन्त में हम गुजरात आवेंगे और उसमें हम तैग करेंगे कि कहां कहां चुनाव कैसे कैसे लड़ा जा सकता है लबोलब यह है कि हम रहां चुनाव लड़ेंगे इसकी संभाव में है इसमें सर भासपा के खिलाब कॉंग्रिस का भी एक यातरा चलिए भारत जोरो जो हमरा गठबंदन विहार में है यह कर रहां और फिलाफ रहा है और भारत प्रियास 국我們 और अनलोग कर रहे हैं तो हम उससे बाहर नहीं जा सकते हैं और अगर उसा होगा तो उसी में हम गुंजाई सोचेंगे कि हमको भी वहाँ कुछ जुरो दिक्षांस से करो फरी खुद को स्ट्रेस से